काफी लोग भैया F&O की बात करते हैं, भैया हम F&O करते हैं। अब ये F&O क्या होता है? F&O मतलब फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस। भैया अब ये फ्यूचर क्या होता है, ऑप्शन क्या होता है? अब यूट्यूब पे जाओगे तो एक आता है झाटू नंदन कोर्स बेचता है। मैं तो आपको हजार बार बोलता हूँ आजकल के हिजड़े ताली नहीं बजाते, stokmarket का कोर्स बेचते। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का A to Z stock market master class free of cost में, जहां हम जीरो से लेकर एडवांस तक stokmarket सिखाने का प्रयास करते हैं। आज हम सीखने वाले हैं फ्यूचर ऑप्शन क्या होता है, future and option F&O क्या होता है, इसमें कैसे ट्रेड किया जाता है। तो ये वाला वीडियो जो है सिर्फ what is future का है, अगला वीडियो रहेगा what is option का रहेगा, डिटेल्ड है। अब यहाँ से आपको लॉजिक आपका खुद का थोड़ा दिमाग के सेंस एक्टिव करने पड़ेंगे भैया। अभी तक जो अपन ने सीखा कैंडल स्टिक या trading व्यू का चार्टिंग प्लेटफॉर्म कैसे यूज करें, कैंडल स्टिक पैटर्न क्या होता है, बेसिक बेसिक तो अपन ने सीख लिया, नहीं सीखा पुराने वीडियोस आप जाके देख सकते हो, बट ये वाला एडवांस है भैया। यहाँ से सब कुछ अब एडवांस आने वाला है, तो पूरा ध्यान फोकस वीडियो में रहना चाहिए। देखो अब चीज़ें, ये चीज़ें ऐसी चीज़ें हैं जो आपको पैसा बना के देगी, लॉन्ग टर्म पे पैसा बना के, भविष्य में पैसा बना के देगी। आपने स्कूल कॉलेज विद्यालय में जब आप गए थे तब आपने ध्यान नहीं दिया था, इंटरेस्ट नहीं था शायद, कहीं ना कहीं आपको वाहियात चीज़ें लगती थी। तो अब कुछ अगर आपको इंटरेस्ट है तो ध्यान से सीख रहा है तो वीडियो ध्यान से देखिए, समझ के देखिए, हर एक चीज़ को समझने का प्रयास कीजिए, है ना। नहीं तो बीच बीच में कुछ चीज़ छूट जाएगी, कुछ रह जाएगी, तो उसमें मज़ा नहीं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो चलते फिरते देखना है, लाइक करके वॉच लेटर में डाल दो, फुर्सत में देखना है। जैसे आप पढ़ाई के लिए सीखते हो, ऑनलाइन कोर्सेज करते हो, ऑनलाइन क्लासेस लेते हो, तब एक शांति से देखते हो ना उस चीज़ को समझने के लिए। अब मैथ्स का कोई प्रॉब्लम देख रहे हो, केमिस्ट्री का कोई प्रॉब्लम देख रहे हो, ध्यान से देखते हो, तो ये वीडियो भी ध्यान से देखना है, चलते फिरते देखना है, कुछ जो जो पॉइंट समझ नहीं आता उसको नोट डाउन करना है, अच्छे से उसको रट्टा मार लेना है, समझ लेना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और प्लीज़ साहब सब्सक्राइब कर दिए साहब, we are so close to 50,000 subscriber भाई, 50,000 के कितना क्लोज है। और सिल्वर प्ले बटन साहब इस साल के अंत तक या फिर अगले 2-3 महीने में प्लीज़ साहब सिल्वर बटन आ जाए। तो चलिए वीडियो को लाइक कर देना और अपने शेयर बाजार सीखने वाले जो रुचि रखते हैं उनको भी ये शेयर कर देना। चलिए सीखते हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन क्या होता है। तो काफी लोग बोलते हैं भैया हम F&O कर रहे हैं, F&O मतलब F&O, तो इसका दो अर्थ होते हैं। देखो F मतलब होता है future, future FUTURE future, और O मतलब होता है ऑप्शन। तो आज के वीडियो में अपन सिर्फ फ्यूचर समझेंगे, फिर ऑप्शन समझेंगे। अब देखिए ये ऐसी चीज है ना जो हाई रिस्क और हाई रिवॉर्डिंग है। जितना ज्यादा रिस्क इसमें आप लोगे, जितना सपोज आपने आपके पास 1000 रुपए और आपने 1000 रुपए पे रिस्क लिया है, सपोज करते हैं आपके पास 1000 रुपए और आपने 1000 रुपए पे रिस्क लिया है, तो इसके भैया 2000 भी बन सकते हैं, इसके 20,000 भी बन सकते हैं, इसके 20,000 भी बन सकते हैं। इसके देखो जितना ज्यादा रिस्क उतना ज्यादा इसमें रिवॉर्ड रहता है, जितना ज्यादा आपका रिस्क रहता है उतना ही ज्यादा आप इसमें रिवॉर्ड रहता है, ठीक है। तो अपन समझते हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन क्या होता है धीरे धीरे। देखो सबसे पहले अगर डेफिनेशन जाए, देखो थ्योरी पे अपन गुस्सा आते, थ्योरी अपन प्रैक्टिकल पे विश्वास रखते हैं, बट थ्योरी भी समझ लेते। अब future contract to buy और sell and underlying asset stock और asset at at a predetermined price on a specific date. On the other hand, option contract give opportunity to the investor the right but not the obligation to buy or sell the asset at a specific price or specific date known as the expiry date. क्या होता है नहीं जान। <laughs> चलिए समझते फ्यूचर एंड ऑप्शन क्या होता है। मैंने आपको बताया था भैया, अपन इसमें डेडिकेटेडली फ्यूचर समझने वाले हैं, नेक्स्ट वीडियो में अपन ऑप्शन समझेंगे। मैंने आपको बताया था भैया इंडेक्स होता है, स्टॉक होता है, और इंडेक्स कौन सा, निफ्टी बैंक निफ्टी होता है, निफ्टी होता है, बैंक निफ्टी होता है, स्टॉक होता है जो भी XYZ नाम का स्टॉक होता है। तो अभी आपको मैं चीजें जब अभी इंप्लीमेंट करके बताऊंगा तब आपको समझेगा। सपोज एक सबसे नाम जानी कंपनी रिलायंस, रिलायंस के यहाँ पे अगर जाते हैं अपन RELIANCE, आपको रिलायंस की जब यहाँ पे जाते हो, एक तो आती है भैया ये कंपनी रिलायंस की, जी सर रिलायंस इंडस्ट्रीज, एक तो आती है NSE की, एक आती है BSE की, जैसे मैंने आपको बताया, आप देख सकते हो यहाँ पे एक आ रही है NSE की और एक आ रही है BSE की, एक आ रही है NSE की, एक आ रही है BSE की। फिर इसके बाद लिख के आता है Reliance May future, Reliance June future, Reliance July future, FUT मतलब फ्यूचर। और ये फिर रिलायंस में 28 20 ये क्या होता है ये भी समझेंगे अपन, पर ये अपन समझते हैं पहले फ्यूचर, FUT क्या होता है, बाद में ये वाले कॉन्सेप्ट भी समझेंगे। ये ऑप्शन का कॉन्सेप्ट हो गया। पहले स्टार्टिंग में जो अपने को आ रहा है FUT FUT FUT, Frooti का फूटी FUT नहीं होता है, ये फ्यूचर का FUT होता है, ठीक है। अब चलिए समझते हैं क्या होता है। सबसे पहले अपन इसको वॉच लिस्ट में डाल देंगे, रिलायंस का मई का फ्यूचर डाल देंगे, जून का डाल देंगे, जुलाई का डाल देंगे, और चलो डन। अब यहाँ पे अपन ने रिलायंस के अब यहाँ पे फ्यूचर एंड ऑप्शन सीख रहे हैं, मतलब अपन फ्यूचर सीख रहे हैं अभी, तो फ्यूचर के बारे में ही बात करेंगे, ज्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करना है चीजों को। मैं आपको हजार बार बोलता हूँ भैया, इसी के तो लोग 60-60 70-70 हजार ले रही है ऐसी बात समझाने के। वाह बढ़िया, कलयुग है दादा, कलयुग है, कयामत की रात को इन सबको देखना है। खैर रिलायंस का ये मेन स्टॉक है अपना, प्राइस क्या चल रही है भैया, 2784, 2784 रुपीज इसकी प्राइस चल रही है भैया, ठीक है। ये रिलायंस मे का फ्यूचर है। अब समझते हैं ये क्या होता है, ये कॉन्ट्रैक्ट होता है। कॉन्ट्रैक्ट का अपन अर्थ समझते हैं सबसे पहले। देखिए आप सपोज आपने ये आपका 100 रुपए का नोट है, ये आपका 100 रुपए का एक नोट है, यहाँ पे एक गांधी बुड्ढे का फोटो है, ठीक है, ये आपका 100 रुपीज का नोट है, और इसके नीचे एक बड़ा सा स्टेटमेंट, मैं RBI governor अदा करता हूं 100 रुपए देने का। तो ये हो गया आपका कॉन्ट्रैक्ट, ऐसा समझिए ये हो गया आपका कॉन्ट्रैक्ट। और इसके क्या भरोसे पे आप ये 100 के नोट का विश्वास कर रहे हैं? आपके सामने ये सपोज ये 5 रुपए का कलदार है, ये 5 रुपए का पीतल या तांबा जो भी मेटल का रहता है, ये कलदार है, मतलब 5 रुपए का ये कॉइन है। इसका क्या गारंटी भैया कि ये 5 रुपए का ये तो है तो मटेरियल भैया। ये अगर मैं यहाँ पे अगर कोई पैसे की नोट मिलती है, सपोज ये पैसे की नोट नहीं है फिलहाल, अगर ये 100 रुपए की एक नोट मिलती है मुझे, इसकी क्या गारंटी भैया है तो ये कागज ही ना है ना, आप सोच के देखिए, है तो ये कागज, तो इसकी क्या गारंटी कि ये है कि ये काम में आएगी मेरे जीवन में। तो उसके नीचे एक लिखा रहता है, मैं RBI का गवर्नर, मैं अदा करता हूं, मैं प्रॉमिस करता हूं, मैं बोरोवर को 100 रुपए देने का जो भी सेंटेंस लिखा होता है, मतलब अपन आरबीआई के भरोसे पे उसके कॉन्ट्रैक्ट को काम चला रहे। समझे क्या? ये 100 रुपए की नोट है, ये किस भरोसे पे अपन ले रहे हैं कि भैया आरबीआई के गवर्नर ने बोला है कि मैं इसको कॉन्ट्रैक्ट दे रहा हूँ, ये चीज आपको भविष्य में काम आएगी, ये चीज आपके काम निकलवा सकती है। इतना समझ गए आपको? तो ये 100 रुपए की नोट हो गई अपनी कॉन्ट्रैक्ट, और इसके भरोसे पे, आरबीआई के भरोसे पे, सरकार रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के भरोसे पे अपनी ये 100 रुपए की नोट चल रही भैया है, वो पीस का पेपर ही, पीस ऑफ पेपर ही है, ठीक है। अब वैसे ही रिलायंस का ये स्टॉक हो गया, अंबानी जी का कंपनी है, बड़ा कंपनी, इसको बाय करते हैं अपन, ठीक है। यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए बाय करेंगे, मार्केट प्राइस पे भैया कितने का आ रहा, 2785 का, ठीक है। पर साला अगर फ्यूचर प्राइस देखा जाए भैया, अब तो आपने बोला है 2785 का आ रहा, इसका 85, इसका आ रहा भैया 2793, 2793, और इसका आ रहा भैया 28 जून का आ रहा फ्यूचर 2812, और रिलायंस फ्यूचर आ रहा जून का, जुलाई का आ रहा 2831। भैया ये तो प्राइस बढ़ रहा, 2793 का था, 2793 का था, फिर 2812 का हुआ, और फिर 2831 का हुआ, प्राइस कैसे बढ़ा? अब समझते हैं क्या होता है। सबसे पहले फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट या ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट, ये अब इससे समझो अपन बल्क में सौदा कर रहे हैं। अगर आप एक साड़ी लेने जाओ या फिर एक कपड़े का पीस या एक टी शर्ट लेने जाओ, महंगा मिलेगा, पर आप बल्क में लो तो सस्ता मिलेगा ना। दुकानदार क्या बोलता है, साहब 10 लोगे ना, अगर 20 रुपए का कोई आइटम है, सर एक लोगे तो 20 रुपए का ही पड़ेगा, भैया 10 लोगे ना तो मैं 18 रुपए में आपको लगा दूंगा, 180 रुपए का भाव होगा ओवरऑल मिला के। और अगर आप एक ले रहे हो तो भैया वो 20 रुपए का मिलेगा। जितने ज्यादा क्वांटिटी में लोगे उतना सस्ता मिलेगा। इतना समझ आ गया आपको? चलिए अब समझते हैं, आप रिलायंस का स्टॉक जो है ये जिंदगी के साथ भी, जिंदगी बाद भी आप रख सकते हो अपने पोर्टफोलियो में। मैंने सपोज 10 स्टॉक लेके रखे रिलायंस के, ये मैं मरने के बाद मेरे बच्चे पे ट्रांसफर होगा, जो भी नॉमिनी रहेगा डीमैट अकाउंट का। खैर यार मेरी स्टोरी तो ऐसी है, मेरी नॉमिनी तो यार वो थी, अब वो भी छोड़ के चली गई मेरे को। खैर जोक सपाट, हाँ भाई मेरी नॉमिनी मेरी एक्स थी भाई, खैर अभी भी है, देखते हैं, छोड़िए यार टॉपिक से ना फटे। अब रिलायंस का जो, अगर मैं कल जाके मेरे को कुछ हो भी जाए तो ये तो लॉन्ग टर्म मेरे पोर्टफोलियो में रहेगा और ये उसके नाम पे जाएगा, ठीक है। मतलब मैं उसके नाम पे, मतलब मैं मरने के बाद जिसका भी हक बनता है उसके नाम पे जाएगा, अगर मैं जब तक ना बेचूं। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का ऐसा नहीं होता है। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मई में एक्सपायर हो जाएगा, मई के थर्सडे को हर गुरुवार को फ्यूचर एक्सपायर होता है भैया, महीने के आखिरी गुरुवार को फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होता है। अगर गुरुवार के दिन अगर कोई छुट्टी आ जाती है, मार्केट क्लोज होता है, तो बुधवार को एक्सपायर होगा। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे को हर बार एक्सपायर होता है। थर्सडे को अगर छुट्टी आ गई महीने के तो एक्सपायर। अब एक्सपायर क्या होता है? डीमैट अकाउंट आपका रिलायंस का जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है ये बेच देगा अपने आप, आपका जो ब्रोकर है वो अपने आप इसको सेल ऑफ कर देगा। क्यों कर देगा? क्योंकि आपका वो एक्सपायर हो रहा है। एक्सपायर मतलब खत्म हो जाना, मर जाना, ठीक है। तो रिलायंस में के फ्यूचर को आपका फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो रहा है, समझे? चलिए इतना आपको समझ आ गया। अभी अब समझते रिलायंस का ये स्टॉक है, कितने का एक स्टॉक? 2780 रुपए का समझ लीजिए। अब वही फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, मैं क्या बोला आपको, बल्क में होता है, बाय करने जाऊंगा, भैया ये तो क्वांटिटी 250 बता रहा है, भैया मुझे ना सिर्फ 200 क्वांटिटी लेना है, नहीं चलेगा, ले ही नहीं पाओगे, क्योंकि ये मल्टीपल में ही लेता है। इसका लॉट साइज है 250, इसका लॉट साइज है 250 क्वांटिटी, उसके अलावा ये लॉट काम ही नहीं करेगा। जैसे बैंक निफ्टी का 15 होता है, वैसे रिलायंस का 250 है लॉट साइज, इसके बिना ये काम ही नहीं करेगा। आप बोलोगे भैया मुझे 249 लेना है, ये ऑर्डर एग्जीक्यूट ही नहीं होगा क्योंकि ये मल्टीपल नहीं है 240 250 का। भैया मेरे को लगता है ना भैया 249 ये रहना चाहिए, बाय करूंगा भैया, ये order execute must be value equal to और ग्रेटर देन 250। अब भैया मेरे को लगता है 251 लो ग्रेटर देन नहीं जाएगा, क्योंकि ये 250 का मल्टीपल ही रहना चाहिए। 250 हो गया, 500 चलेगा, दो लॉट नीचे लिख के आ गया देखो, हाँ 750 तीन लॉट लिख के आ गया, 750 भैया 1000 चार लॉट लिख के आ गया। तो ये इसका मल्टीपल होता है, 250 के मल्टीपल में ही आपको लेना पड़ेगा। अब यहाँ पे अपन एक चीज बताता हूं मैं आपको। रिलायंस का अगर मैं 250 मल्टीपल में लूं, हाँ मार्केट ऑर्डर पे, तो कितने का मिल रहा है भैया? 6,97,000, राइट। भैया वही मैं अगर फ्यूचर लूं तो ये कितने का पड़ रहा है भैया मार्केट ऑर्डर पे? 1,25,000। अरे ये तो 5 गुना सस्ते में पड़ रहा है। तो इस पे 5x का मार्जिन होता है फ्यूचर्स। इतना समझ आ गया? मार्जिन मैंने पिछले वीडियो में समझाया, आप देख सकते हो। अभी आप समझते ये मई के आखिरी, ये जो मई चल रहा है, आज की तारीख है, सपोज आज की तारीख है 12, 13 तारीख है आज की, 13 में, तो ये महीने का आखिरी जब दिन आएगा ना, मतलब ये 31, 30 गुरुवार का बार है, थर्सडे, ये 30 तारीख को एक्सपायर हो जाएगा। लास्ट थर्सडे आ रहा है मई का, 30 मई को ये एक्सपायर हो जाएगा, मतलब इसकी ये अपने आप सेल हो जाएगा, ठीक है। अब इसको अगर अपन बाय कर रहे हैं तो ये 250 क्वांटिटी में ही बाय होगा और 5 गुना सस्ता भी मिलेगा, बल्क में भी बाय होगा। अरे भैया अब ये अब आपने तो बता दिया भैया मैं ये बाय करूं, इसका ये क्या कैसा, ये क्या समझ नहीं आया मेरे को, क्यों बाय करूं मैं इसको, इसकी क्या इज्जत है? हाँ ये तो कॉन्ट्रैक्ट ही हुआ ना भैया एक। तो ये रिलायंस का कॉन्ट्रैक्ट हुआ किसके भरोसे पे? रिलायंस के भरोसे पे। तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है ये अंडरलाइंग असेट के अंदर चल रहा है। अंडरलाइंग असेट कौन सा है? रिलायंस, समझा? रिलायंस, मैं क्या बोला आपको, आरबीआई का गवर्नर अगर आपको 100 रुपए की नोट दे रहा है तो वो आरबीआई के भरोसे पे ले रहे हो। वैसे ही ये वाला कॉन्ट्रैक्ट आप रिलायंस के भरोसे पे ले रहे हो कि रिलायंस के भरोसे पे ये पूरा सौदा चल रहा है। अब इसकी चीज अपन समझते हैं। एक काम कर भैया, एक काम करो, इसका चार्ट खोलिए। वर्जन ऑफ trading में थोड़ा सा वार्निंग है, पता नहीं किसका था। अब ये चार्ट खुला है भैया, चार्ट खुल गया, मस्त चार्ट। यहाँ पे एक अच्छा सपोर्ट, अब आपको तो बता दिया मैंने सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या होता है। एक यहाँ पे एक अच्छा सा सपोर्ट बनता है भैया, ये वाले जोन में एक अच्छा सा रेजिस्टेंस बनता है भैया। यहाँ से मार्केट का कुछ ऊपर नीचे जाने की प्रोबेबिलिटी बनती है। ये हो गया मई के फ्यूचर वाला चार्ट, दिख रहा है, मई 24 मई, रिलायंस 24 मई फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। अब यहाँ पे same this goes to Goes to Reliance. Reliance के अगर चार्ट पे क्लिक करेंगे अपन तो सेम दिख रहा है चार्ट, देखिए सेम टू सेम चार्ट दिख रहा है, थोड़ा बहुत फर्क होता है बट सेम टू सेम दिखता है, ठीक है। अब देखिए एक और देखो थेरी का कुछ काम नहीं होता बट समझिए, ये 27 रिलायंस का प्राइस कितना चल रहा है 2790, और इसके मई के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का प्राइस कितना चल रहा है 2800 हुआ। देखिए अब ये कितना 10 रुपए महंगा है, 10 रुपए महंगा है फ्यूचर मेन जो अंडरलाइंग एसेट है रिलायंस से। तो इसको अपन बोलते हैं भैया ये प्रीमियम में मिल रहा, प्रीमियम में मिल रहा मतलब एक लॉजिक होता है। अगर रिलायंस की जो ओरिजिनल प्राइस है अगर 10 रुपए इसकी प्राइस है और ये 11 रुपए का मिल रहा है तो ये प्रीमियम में मिल रहा है, और अगर ये 9 रुपए का मिल रहा है मतलब ये डिस्काउंट में मिल रहा है। थियोरेटिकल पार्ट है, इग्नोर मारो इस चीज को। अब समझिए आपको इतना समझ आ गया भैया कि चले अब आप ये बोलोगे भैया रिलायंस का ना भैया ये जून का भी है जुलाई का भी है, पर अब मैं क्या बोल रहा हूँ, कितने अगर कोई बेचता है तो कोई खरीदने वाला चाहिए ना। अगर आप मार्केट डेप्थ पे देखते हो तो देखिए यहाँ पे कितने ऑर्डर है, 1,48,000 बीड में ऑर्डर है मतलब खरीदने वाले, और 4 लाख बेचने वाले हैं, ठीक है, 4 लाख बेचने वाले हैं और 1.5 लाख खरीदने वाले हैं। वही इसमें अगर मैं जाऊंगा ना, चलो ये हो गया, अभी मैं जाता हूँ जून के, अभी ये मई महीना चल रहा है, जून अगले महीने के, तो देखिए भैया कम हो गए, 63,000 खरीदने वाले हैं और 70,000 के करीब बेचने वाले हैं। 63,750 पीपल बाइंग है, 68,750 पीपल सेलिंग है। और उतना ही मैं अगर दूर जाऊँ भैया जुलाई के, मतलब अगले 2 महीने बाद, तो 13,000 लोग ही खरीदने वाले और 23,000 ही बेचने वाले। तो इसमें ज़्यादा लिक्विडिटी नहीं है, लिक्विडिटी मतलब ज़्यादा लोग बाय सेल नहीं कर रहे, खरीदना बेचना नहीं चल रहा। तो अपने को ये दोनों इग्नोर मार के लेटेस्ट वाले फ्यूचर पे भी आप कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो। अब इसको कितना पैसा लग रहा अब देखेंगे। अगर आप देखिए वहीं अगर आप रिलायंस का भैया लॉन्ग टर्म के लिए है ना, रिलायंस का मेरे को लॉन्ग टर्म के लिए भैया मार्केट लॉन्ग टर्म के लिए मार्केट ऑर्डर में खरीदने का है तो भैया कितना रुपए लग रहा, मैं अगर 250 खरीदना चाहूँ तो मेरे को कितना रुपए लग रहा भैया, 6,97,000। भैया इतना पैसा तो मेरे पास है नहीं, हाँ इतना 6,97,000 मैं कहाँ से लाऊं भैया। तो वही अगर आप फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट खरीदते हो वो तो पहले से 250 क्वांटिटी में लेना ही पड़ेगा आपको, क्योंकि लॉट साइज ही उतना है। तो ये कितने का पड़ रहा है ओवरनाइट मार्केट ऑर्डर 1,25,000 का, 5 गुना कम पड़ रहा, इससे फायदा होता है, ठीक है। और पर लेकिन किंतु परंतु भैया भाव तो उतना ही है ना, 9 रुपये महंगा है थोड़ा, चलेगा तो 9 रुपये के हिसाब से ही ना हो। इसलिए फ्यूचर ऑप्शन आपको कम प्राइस में मिलता है, लेकिन रिस्क भी उतना ही होता है भैया, क्योंकि आपका आखिरी मई के आखिरी गुरुवार को रिलायंस का कॉन्ट्रैक्ट अपने आप कटने वाला है। आपका सौदा, आपको प्रॉफिट हो लॉस हो, ब्रोकर आपका सौदा काट देगा, जो हिसाब किताब रहेगा वो हो जाएगा। प्रॉफिट हुआ तो आपके इसमें और पैसे आ जाएंगे, गए तो फिर आपके जितना लॉस हुआ वो आपको झेलना पड़ेगा। उसके लिए रिस्क रिवॉर्ड, प्राइस एक्शन है ना, ये चीजें काम में आती। अब यही चीज अगर अपन trading व्यू पे देखें, trading व्यू को ओपन करें, ठीक है, trading व्यू को अपन ओपन करते हैं, यहाँ पे रिलायंस आ रही RELIANC। अब यहाँ पे रिलायंस का ये तो स्टॉक है, यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज दिख रहा है, ये वाला स्टॉक, इसके नीचे एक और रिलायंस का भैया है। अब ये तो पोर्टफोलियो में तो यहाँ पे लिख के भी आता है कि यहाँ बुकमार्क में है भैया आपके, इसके नीचे भी रिलायंस का एक ये बना है पार्ट। अब ये रिलायंस के फ्यूचर है, अपने को 3 मिले हैं रिलायंस फ्यूचर में। रिलायंस फ्यूचर 24 का फ्यूचर जून, रिलायंस फ्यूचर जुलाई, 3 महीने के फ्यूचर होते हैं। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट सेम। अब आप देखोगे ना, आपको ये वाला चार्ट, ये वाला चार्ट पे आपको देखो, अब ये वाला चार्ट, अब ये वाला चार्ट और अपन रिलायंस का चार्ट देखेंगे तो सिमिलर होता है। ये रिलायंस का चार्ट लगा है, ये वाला चार्ट लगा है, थोड़ा बहुत सिमिलर है, ऊपर से स्विंग आया नीचे गया, ऊपर से स्विंग आया नीचे गया, तो चार्ट सिमिलर होता है। पर अपने को जब देखना है ना तो अपने को फ्यूचर का चार्ट देखना है। कौन सा? रिलायंस, RELIANC, Reliance का, एक सेकंड, रिलायंस का रील नहीं, रिलायंस का यस, ये वाला देखना है फ्यूचर, क्योंकि ये अपने को एग्जैक्ट स्टॉप लॉस वगैरह बताएगा। ये वाला अपना स्टॉप लॉस लगेगा। यहाँ से अगर मैं रिलायंस ट्रेड करना चाहूँ तो एक बाइंग जोन बनता है मेरे लिए, लॉन्ग करूंगा मैं पोजीशन यहाँ से, स्टॉप लॉस लगाऊंगा यहाँ पे, टारगेट लगाऊंगा यहाँ पे, तो ये 1:2, ये 1:2 इतना टारगेट, 1:2 का ट्रेड बनता है ये। तो ये चीज आप, ये रिस्क रिवॉर्ड क्या होता है ये और कभी वीडियो में समझेंगे। आप समझ लीजिए कि फ्यूचर मतलब आपको चीजें सस्ते में मिल रही है, 5x कम में मिल रही है और आपको मुनाफा उतना ही हो रहा है, तो रिस्क भी उतना ही रहेगा। अब अगले वीडियो में समझेंगे ऑप्शन क्या होता है। देखिए थ्योरेटिकल आपको समझ नहीं आएगा जब आप चीजों को समझेंगे ना। एक महीने का आप प्रेडिक्शन कर रहे हो मार्केट ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा, मतलब फ्यूचर सस्ते में मिल रहा है। अगर आप 250 रिलायंस लेने जाओ तो 6 लाख 7 लाख का मिलता है। अगर आप 250 क्वांटिटी में रिलायंस का फ्यूचर लो, वो आपको 1,25,000 में मिलता है, 5 गुना कम मिलता है भैया, समझेगा आपको। हाँ, तो फ्यूचर का, पर इसका एक प्रॉब्लम ये कि मई के आखिरी गुरुवार, महीने के आखिरी गुरुवार को एक्सपायर हो जाएगा, अपने आप सौदा आपका कट हो जाएगा। रिलायंस का शेयर अगर आपको लग रहा है, रिलायंस के अगर आप बाय करते हो तो भैया आप उसको जिंदगी भर रख सकते हो। आप मरने के बाद जो नॉमिनी है उस पर जाएगा वो, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो जाएगा। कॉन्ट्रैक्ट क्यों चल रहा है, मैंने आपको बताया कॉन्ट्रैक्ट क्यों चल रहा भैया, कॉन्ट्रैक्ट क्यों चल रहा। ये जो कॉन्ट्रैक्ट किसके भरोसे पे चल रहा, अंडरलाइंग असेट के। अंडरलाइंग असेट कौन सा है, मतलब रिलायंस। आप 100 रुपए की जो नोट यूज कर रहे हो वो किसके भरोसे पे कर रहे हो, आरबीआई के। तो ऐसा ये रिलायंस का जो चल रहा है वो इसके बदौलत चल रहा है। वही अगर अपन देखें, आप चलो रिलायंस को मारो गोली भैया, आप रिलायंस में इंटरेस्ट नहीं है भैया अपना, चलो हटो। अब देखते हैं अपन बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी ए तुझा B A bank NIFTY, Nifty bank आएगा, निफ्टी बैंक। अब आपके हिसाब से रहता है। इंडाइसेस को अपन एक लिस्ट में डालते हैं, फिर उसके बाद अब ये छोड़ देते, ये क्या है भैया, मई 15 निफ्टी 15, 15th में, 15th में, ये क्या है भैया, इग्नोर। अपने को चाहिए फ्यूचर, ये ऐड कर देते, ठीक है। अब यहाँ पे सब सौदे किसके भरोसे पे हो रहे, निफ्टी बैंक। जो बैंक निफ्टी है, मैंने बताया 12 टॉप बैंक्स जो निफ्टी में इंडाइसेस में है उसको इंडेक्स बोलते हैं। ये देखो इंडेक्स यहाँ पे लिख के आया, इंडेक्स भी लिख के आ रहा है यहाँ पे। तो निफ्टी में जो चल रहा है फिलहाल, निफ्टी बैंक निफ्टी में जो प्राइस चल रहा है उसका प्राइस अभी यहाँ पे दिया है, कितना है 47,304, 47,304, तो 47,300 देख सकते हैं अपन, 47,300 इसका प्राइस चल रहा है। लेकिन फ्यूचर मई का क्या चल रहा है, 47,500। भैया ये तो 200 रुपये महंगा है। हाँ भैया महंगा है मानता मैं, लेकिन अब इसके एडवांटेज 200 रुपये महंगा है, ज्यादा नहीं। अगर आप इसको इंडेक्सेस को तो बाय, इंडेक्स को तो बाय नहीं कर सकते आप, इंडेक्स में ट्रेड कर सकते हो आप, इंडेक्स को बाय नहीं कर सकते हो, समझ रहे हो क्या? इंडेक्स में आप ट्रेड कर सकते हो, उसके अंदर इंडेक्स को खरीद नहीं सकते। उसके लिए तो बैंक निफ्टी का भैया फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बनाया है, इस पे बाय पे क्लिक करेंगे। बैंक निफ्टी का लॉट साइज कितना होता है भैया, 15, यहाँ पे 15। अगर मैं डालू भैया 20 बाय करना है और तुरंत बाय करता हूँ, नहीं, क्योंकि वो 15 के मल्टीपल में ही चलेगा। मेरे को सपोज अभी मुझे ना 150 क्वांटिटी तो 10 लॉट हुए, लॉट में ही चलेगा। वो बोलता भैया बल्क में टी शर्ट लो हमारी, सादे में लोगे, इसको कहते हैं लॉट साइज, ठीक है। तो 15 सबके अलग अलग लॉट होते हैं, 250 रिलायंस का था, निफ्टी का 25, बैंक निफ्टी का 15, बैंकेक्स का 10 होता है शायद, सेंसेक्स का 10 होता है, तो ऐसे लॉट साइज होते हैं। तो अभी अपन इसको देखेंगे, बाय करेंगे भैया, लॉट साइज ले रहे हैं अपन, लॉट ले रहे, एक लॉट ले रहे भैया, मार्केट प्राइस कितने का पड़ रहा, 95,000 रुपीज का मार्केट प्राइस। पर ये एक्सपायर कब होगा, गुरुवार को, ये महीने के एंड में। ये महीने का एंड का गुरुवार कब आ रहा है, अपन कैलेंडर देखते हैं। कैलेंडर में ये महीने का गुरुवार 30 तारीख को, 30 मई को एक्सपायर हो जाएगा भैया। फिर यहाँ से नए कॉन्ट्रैक्ट बनेंगे। अगर आप ये कॉन्ट्रैक्ट का भी देखते हो तो भैया अगर इसको डेली टाइम फ्रेम पे अपन डालते भैया, ये तीन महीने का ही अपने को डेटा बताता है। लो भैया अभी कौन सा महीना चल रहा, पांचवा, कहाँ से डेटा चालू हुआ, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, तीसरा, चौथा, पांचवा, 3, 4, 5। आप देख सकते हो 1 मार्च से डेटा चालू हुआ, 1 मार्च, अप्रैल, मार्च, अप्रैल, मई, 3 महीने का डेटा मिल रहा है, क्योंकि अगले 3 महीने के ही कॉन्ट्रैक्ट बने हैं। मई बैंक निफ्टी में, बैंक निफ्टी जून, बैंक निफ्टी जुलाई, ये हो गया फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। अब सब तेल में डाल दो जो मैंने बताया अभी तक सब भाई, अब तूने जो बताया मेरे को घंटा समझ नहीं है। अब एक चीज समझो, सिंपल बात, अपन बैंक निफ्टी खरीद रहे हैं। अब भैया बैंक निफ्टी खरीद रहे मतलब पूरे 12 बैंकों को खरीदे गया नहीं, अपन उसका फ्यूचर खरीद रहे, फ्यूचर छोड़ दो, अपन बैंक निफ्टी खरीद रहे। कौन सा, सिर्फ मई के लिए खरीद रहे कि भैया मेरे को बैंक निफ्टी की शॉपिंग सिर्फ मई के लिए करनी है। 15 लॉट में कितने का गिरेगा, 95,172। बैंक निफ्टी का प्राइस वैसे क्या चल रहा, 47, 47, 294, 290, 47,300 चल रहा भैया। 15 1 1 47,394 भैया, तो ये तो भैया 15 क्वांटिटी में खरीदना जरूरी है, तो कितना महंगा जा रहा। हाँ 47, 4,70,000 10 का, और फिर 5 का 2, ऐसा 6-7 लाख का पड़ रहा भैया। लेकिन आप यहाँ पे फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट खरीदते हो तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको बैंक निफ्टी का ऐसा समझो शेयर, छोड़ दो ये फ्यूचर व्यूचर शेयर, आपको कितने का पड़ रहा, 95,000 का। लेकिन ये मई के आखिरी गुरुवार को एक्सपायर हो जाएगा, आपका लॉस हो या प्रॉफिट हो सौदा अपने आप कट हो जाएगा। इसके बाद ये भी खरीद सकते हैं अपन भैया, ऐसा नहीं कि ये नहीं खरीद सकते, लेकिन 95,716 का ये पड़ रहा और 95,700 95,167 का ये पड़ रहा, 95,1716 का ये पड़ रहा और 96,368 का ये पड़ रहा। 1000 रुपये का फर्क है इन तीनों में।
लेकिन यहाँ पे लिक्विडिटी कम होती है, तो अपन को लेटेस्ट कॉन्ट्रैक्ट, मतलब अपन मई में है ना, अभी मई का शुरुआत हुआ है, 12-13 मई आज का, तो मई में ही खरीदेंगे ना भैया, मई का ही फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट खरीदेंगे। तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मतलब सस्ते में कोई चीज लेना, पर वो इतने सस्ते में मिल रही है, प्रॉफिट उतना ही देगी जितना उसका अंडरलाइंग असेट। रिलायंस का अगर खरीद रहे हैं अपन फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, तो रिलायंस जितना प्रॉफिट देगा उतना ही प्रॉफिट फ्यूचर में मिलेगा, लेकिन सस्ते में मिल रहा है तो क्या, तो ये मंथ के एंड के गुरुवार को एक्सपायर हो जाएगा। दूसरी बात, इसको लॉट में खरीदना पड़ता है, मतलब बल्क में कपड़े लोगे तो सस्ते मिलेंगे ना। ये होता है भैया फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। अब आप बोलोगे भैया आपने मेरे को इतना सिखाया, मेरे को घंटा समझ नहीं आया, तो ऐसा समझो फ्यूचर मतलब सिर्फ ये महीने महीने का एक शेयर खरीदना। मेरे को बैंक निफ्टी खरीदना है तो बैंक निफ्टी का मैं ये फ्यूचर खरीदूंगा आज। तो बैंक निफ्टी में अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो उसका लॉट साइज होता है, हाँ, एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, उसका एक लॉट साइज कितना होता है, 15 कॉन्ट्रैक्ट का। 15 कॉन्ट्रैक्ट लेता हूँ तब उसका एक लॉट कंप्लीट होता है। तो लॉट साइज आपको समझना पड़ेगा। देखिए अब रिलायंस का कॉन्ट्रैक्ट लिया, रिलायंस का फ्यूचर लिया आपने, तो रिलायंस के स्टॉक पे वो चलेगा, उसके अंडरलाइन पे वो आरबीआई 100 रुपए की नोट इसलिए चल रही है क्योंकि वो आरबीआई के भरोसे पे अपन चला रहे हैं, वैसे रिलायंस के भरोसे पे ये चलेगा, इधर का चार्ट चलेगा, समझा। ये होता है फ्यूचर। अगले वीडियो में अपन सीखेंगे ऑप्शन क्या होता है। देखिए इतना मत सोचिए, कुछ नहीं, अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आया ना, इग्नोर मारिए। अपन समझ रहे हैं एक स्टॉक ले रहे हैं जो एक महीने के लिए चलता है, ठीक है ना, बैंक निफ्टी का एक स्टॉक ले रहे हैं जो एक महीने के लिए चलता है, बस अपने को उसको बल्क में खरीदना है तो उसको एक लॉट खरीदना पड़ेगा जो कि 15 कॉन्ट्रैक्ट का होता है। एज सिंपल एज that, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे ऑप्शंस क्या होता है, ठीक है। अगर आपको सीखने में मजा आ रहा है please hit that subscribe button. साहब अपने को यार 2-3 महीने में यार 1 लाख करने यार सब्सक्राइबर यार, सिल्वर प्ले बटन लगाना यार। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑप्शन चेन का वीडियो आ जाएगा फास्ट। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक good bye, take care, have fun.